हाथ व बच्चों आज हम लोग ध्वानी पाट के अंतरगत यह देखेंगे कि ध्वानी कैसे उत्पन होती है और भीन-भीन आपरितियों का ध्वानी का तारत्व किस प्रकार बदलता है उसे भी हम लोग देखेंगे तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे जब भी हम किसी वस्तु में आघात पहुंचाते हैं या घर्सन करते हैं या फुटते हैं या उसे हिलाते हैं तो उस वस्तु में कमपन उत्पन होती है और उसी कमपन के कारण धनी उत्पन होती है आज हम लोग एक छोटा सा गतिविती करेंगे जिसमें एक प्लास्टिक इस्ट्रॉल लेंगे एक कहींची क्या हो सकता होगी और हम लोग अलग-अलग आप रितियों का अर्ताथ पाइंप की लंबाई को कम बेसी करके उसकी आप र तरहाँ चैनलता है और साथ यह वी देखेंगे कि कीस प्रकार जो है कमपन होता है वस्तु में कमपन होता है जब दोणी उत्पन होती है लिद निगलती है तो चैनलती होती है उसको देखेंगे और यह भी आम लोग जानते हैं कि अलग-अलग आप रित्तियों का जो सूर हो जिसे सारे गामा पाधा नीकसा तो इसको भी हम लोग इसी प्लास्टिक स्ट्रोग के फ्रूट के माध्यम से जो है दिखाने का पोसेस करें तो आए अब हम लोग देखते हैं कि कैसे प्लास्टिक प्लास्टिक स्ट्रोग हम लोग कैसे बनाते हैं हम लोग हम लोग उसके लिए क्या करते हैं एक प्लास्टिक इस्ट्रो यह जैसे लस्टी पीने वाला पाइप है यह जूस पीने वाला पाइप है मोटा वाला इस तरह का हम लोग लेंगे इसको हम लोग दो हिस्सा में इस तरह काटते हैं एक छोटा और एक बड़ा अब यह छोटा वाला हिस्सा को किसी एक चोर पर इसको हम लोग थोड़ी इस तरह से दबाएंगे इसको बार बार इसको इस तरह से दबाएंगे ताकि वो थोड़ा सा सौफ्ट हो जाए और फिर हम लोग क्या करते हैं इसको इस तरह से एक भी कट बनाते हैं एक किनारे को इस तरह हम लोग काटे हैं अब हम लोग इसक कि दूसरे तरफ भी कि इसको इस तरह से एक धी कट बनाते हैं नुकीला छोर बनाते हैं आप देख सकते हैं यह नुकीला बना हुआ है के अभ के इसे फ्रेस करके आप देखिएगा आवाज एद्वानी उत्पन होगा अब इसको अगर हम लोग इस तरह करते हैं इसको बाहर लग करके खीचेंगे अंदर की और अगर हम लोग खीचेंगे तो आप देखेंगे कि यह जो नुकीला छोग रहा है इसमें भाइब्रेशन होगा अर्थात कमपन होगा तो यह यह पाइप छोटा पाइप था जिसमें लोग जाते हैं कि पाइप की लंबाय छोटी होने पर अब रिती अधिक होती है अब रिती अधिक होने के कारण इस फ्लूट के त्वारा जो आवाज आ रही थी वो काफी सुरीला था ब्रितू था तारत तो अधिक था अब यह जो लंबा छोट है लंबा छोट से भी हम लोग बना करके देखते हैं इसमें भी क्या करेंगे किसी एक छोट को इस तरह से थोड़ा सा ourह दबाएंगे दबने के बार वंइसा ही एक भी कट बनाएंगे दोनों तरफ से इस तरह से काटेंगे कि वो दोनों पेन के नीब की तरह नुकिला हो जाए यह आप देख सकते हैं यह जैसे छोटा वाला में किये थे बिल्कुल वह सही है इसको थोड़ा देद हम लोग प्रेस करेंगे अब देखिएगा इसमें आवाज किसा आता है यह दोनों पाइप था यह देखे छोटा है यह बड़ा है यह लंबाई ज्यादा होने के कारण इसमें आप रित्ती जो है कम होगा ठीके कमपोनों की संख्या जो है इसमें बहुत कम होगी, तो इसमें हम लोग देखेंगे किसका आवाज कैसे आता, देखें बहुत मूटा आवाज आ रहा, इधर से भी करेंगे, हम लोग अगर हवा को खीचेंगे, तो ये बायू के रास्ते में आने वाले ये पतले जो छोड़ है, ये जो है, आव अगर मेरे रास्ते मेरे लेके, हम लोग देखेंगे, आप देख लिए कि दो पाइब था, जिसमें एकी आवरिति चोटा था इसकी आवरिति अधीक होने के कारण, इसमें ध्वनी का तारत तो अधीक था, सूरिला था, और ये लंबाई बढ़ने के ऐसमें कम होने के अगर साथ बार इसको खुखते हुए अगर साथ बार अगर अम लोग काटेंगे तो साथ बार क्या होगा इसकी आपरीती धिरे-दिरे-दिरे से बढ़ती जाएगी और हमको जो है जो सब तक या साथ स्वर होता है सारे गामा पाधा नीशा वह अपको इस पस रूप से सुनाई पड़ेगी चलिए खोशिश करते हैं देखते हुआ कि हम लोग क्ठा घर करेगे तो साथ सोर को या इसको से हम लोग सून सकते हैं की ऐसे लंबे पाइप ज् Tel रहता है तो क्या होता है उसका अब्री टिन जो है छोटा रहता है आवर्तक ज्यादा होता है तो उसमें क्या होता है हमको ज्यादा एनर्जी लगता है उसको पूरा करने का क्या होता है कि उसमें कभी-कभी कहची से काटते समय वह बंद हो जाता है बंद होने के कारण आवाज जो है थोड़ी देर के लिए रुख जाती तो इसको हम लोग ऐसे हम लोग करने का कोशिस कर सकते हैं और और आप इस प्षर्व को जो है सुल पाएंगे तो आप लोग भी साहद बनाएं होंगे चलिए आप लोग जो बनाएं हैं थोड़ा को सब्सक्राइब बजाएं तो कि अजुष करें कि अजुष करें कि तो यह पहुत है जिसमें हम लोग यह देख पाएं कि जो है द्वानी उत्पन होने के लिए कंपन जरूरी है और यह कंपन को भी अच्छी तरह से दिखाता है और साथ में हम लोग एक इस्ट्रॉप को छोटा बढ़ा करके जो है उसकी आपरिंति को कम कर सकते हैं और उसकी ध्वानी को आपरिंति के कम होने से या अधिक होने से उसकी आवाज मिख्या अंतर आती है जज्ञाबादी